हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे चैनल में स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ कच्चे आम का बहुत ही स्वादिष्ट मीठी चटनी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। आप लोग भी इसे आसानी से बना सकते हैं। इसके लिए हमें पहले कच्चे आम को लेना है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मैं कच्चे आम को ली हूँ। इसे मैं धो लूँगी और इसे इस तरीके से अच्छे से हमें छील लेना है। सभी आम को मैं इस तरीके से छील लूँगी। इसे और अच्छे से फिर से धो लूँगी। इस तरीके से मैं अच्छे से धो ले रही हूँ। अब इसे मैं एक बर्तन में निकाल लूँगी। प्लेट में निकाल ली हूँ मैं। इसे मैं ग्रेट कर दूँगी। इस तरीके से कद्दूकस हमें कर लेना है। सभी आम को मैं इस तरीके से कद्दूकस कर लूँगी। ये देखिए फ्रेंड, इस तरीके से मैं कद्दूकस कर ली हूँ सभी आम को। इसमें मैं अब चीनी को डालूँगी। जिस हिसाब से आप मीठा खाना चाहते हैं उस हिसाब से आप डाल सकते हैं। इसमें मैं आधा किलो आम में मैं ये दो कटोरी चीनी डालूँगी इसमें। ऐसे अच्छे से मैं मिला लूँगी। इस तरीके से हमें मिला लेना है। चीनी गल जाएगा। उसके बाद हमें कढ़ाई को गर्म करना है और एक छोटा चम्मच घी को डालना है और इसमें सौंफ का छौंक लगा देना है। और ये जो मैं आम में चीनी डालकर रखी थी, पानी भी छोड़ दिया है, इसे मैं डाल दी कढ़ाई में और इसे मैं अच्छे से मिला लूँगी। गैस फ्लेम को हमें कम रखना है। इस तरीके से हमें चलाते रहना है गैस फ्लेम को कम करके। इस हल्का हल्दी पाउडर डाल दी मैं, इससे कलर अच्छा आएगा। ये मैं एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, ये एक छोटा चम्मच नमक, एक छोटा चम्मच इलायची पाउडर सभी को मैं डाल दी। अब इसे अच्छे से मिला दूँगी। बहुत ही अच्छा लगता है ये चटनी, बच्चे भी बहुत पसंद करते हैं। आप इसे बनाकर आराम से स्टोर कर सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड, इस तरीके से हमारा चटनी बनकर तैयार हो गया है। मैं गैस को बंद कर दी और ये एक प्लेट में मैं निकाल ली हूँ। आप लोग भी इस तरीके से बनाकर ज़रूर ट्राई करें और हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।